अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे सोयाबीन के कबाब और ये बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होता है। बिल्कुल भी नहीं लगता कि ये वेज कबाब है, बिल्कुल मटन के कीमे के जैसा ये टेस्टी लगता है। तो चलो बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया था 1 कप soyabean chunks और इसे मैंने भिगा दिया था और ये अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। 15 से 20 मिनट में ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता भीगने में। तो इसका पानी हम निचोड़ देंगे और मिक्सी जार में डालकर इसे हम पीस लेंगे बगैर पानी डाले। अच्छे से हाथों से दबा दबा कर इसका पानी निकाल देना है। अब इसे हम पीस लेंगे। तो ये मैंने यहाँ पे दरदरा पीस लिया है और बग़ैर पानी डाले मैंने इसे पीसा है। तो इसे हम बोल में निकाल लेंगे। ये देखिए, इस तरह से दरदरा में पीसना है। तो अब इसमें हम शामिल कर देंगे हाफ टी स्पून अदरक लहसुन का paste, 1/4 teaspoon garam masala powder, half teaspoon भुना ज़ीरा पाउडर, हाफ टी स्पून कुटी हुई लाल मिर्च, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून कुटी हुई सूखी धनिया, इसे मैंने दरदरा कूट लिया है, 1 टीस्पून chat masala, नमक डालेंगे तो नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हो, आधा नींबू का रस डालेंगे। अब यहाँ पे मैंने लिया है 2 प्याज, इसे मैंने चॉपर में चॉप कर लिया है और इसका पानी अच्छे से निचोड़ के निकाल दिया है। तो ये हम इसके अंदर डाल देंगे। साथ ही हमने यहाँ पे लिया है हरी धनिया और पुदीना थोड़ा कटा हुआ, तकरीबन हाफ कप के बराबर, और 5 से 6 हरी मिर्च जिसे मैंने बारीक काट लिया है। ये बहुत ज़्यादा तीखी वाली नहीं है। तो ये सारी चीज़ें हम इसके अंदर डाल देंगे। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। बहुत ही अच्छी सी खुशबू आ रही है पुदीना, हरी धनिया और नींबू की। तो अच्छे से हम पहले इसे मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब इसकी बाइंडिंग के लिए हम इसके अंदर डालेंगे 2 टेबल स्पून चावल का आटा। चावल का आटा डालने से क्रिस्पी भी बनेगा। और हम डालेंगे इसमें besan. तो मैं यहाँ पे 3/4 कप besan का इस्तेमाल कर रही हूँ और इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे।
तो यहाँ पे मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिया है और इसकी अच्छे से बाइंडिंग हो रही है, ये देखिए। तो अगर आपको लगे कि आपका डो थोड़ा लूज़ लग रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा बेसन और भी ऐड कर सकते हो। अब इसके हम कबाब बना लेंगे। तो इस तरह हम गोल गोल इसके कबाब बना लेंगे इस तरह से। तो इसी तरह हम सारे बनाकर प्लेट में रख लेते हैं। दूसरी तरफ मैंने तेल को भी गर्म होने के लिए रख दिया है इस तरह से। तो आप छोटा बड़ा जैसा आपको पसंद है उस हिसाब से आप बना सकते हो। ये देखिए, इस तरह हम सारे बना लेते हैं। तो सारे कबाब को हमने बना के तैयार कर लिए हैं और यहाँ तेल भी गर्म हो गया है। तो अब हम तेल के अंदर एक एक करके डाल देंगे। तो इसे हम मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे। 30 से 40 सेकंड के लिए हम इसमें चम्मच नहीं डालेंगे, नहीं तो टूट सकता है। जब एक तरफ सेट हो जाएगा उसके बाद हम इसे उलट पुलट कर फ्राई कर लेंगे, अच्छा सा क्रिस्पी होने तक। तो यहाँ पे ये अच्छे से फ्राई हो गया है, एकदम से क्रिस्पी हो गया है। तो इसे हम निकाल लेते हैं और बाकी इसी तरह फ्राई कर लेते हैं।